तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। अब देखो, घर पे अगर कोई सब्ज़ी ना भी पड़ी हो ना तो भी आप ये बना सकते हो और अचानक गेस्ट आ जाए तब तो यही बनाना। क्योंकि एक तो है ये राजस्थान की शान और दूसरी ये है खाने में बहुत टेस्टी और तीसरा बनाने में इसे है कुछ भी तामझाम नहीं करना और बहुत आसान। तो इसके लिए ना आपको करना ये है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप और भी ऐसी वीडियोस देख सको और अपने घर वालों को इम्प्रेस कर सको। सो हेलो मेरे बावर्चियों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? तो यहाँ पे हम ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल के बाद ना मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच के करीब हींग। हींग के साथ ही हम डाल देंगे आधा चम्मच के करीब इसके अंदर जीरा। और जीरा और हींग अच्छे से तड़क जाएगा तो इस तरीके से कटा हुआ प्याज और शिमला मिर्च हम इसमें डाल देंगे। आप इसमें आलू भी डाल सकते हो, लेकिन मैं सिर्फ प्याज और शिमला मिर्च डाल रही हूँ और अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे। अब इसे तब तक हमने सौटे करना है, यानी कि पकाना है, जब तक कि प्याज जो है वो अच्छे से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। साथ ही साथ इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच हल्दी और इसमें चला जाएगा एक चम्मच के करीब नमक। सब कुछ अच्छे से मिला लेंगे और इसे दो मिनट तक पूरी फ्लेम पर अच्छे तरीके से पका लेंगे। तो यहाँ पे फुल फ्लेम पर इसे पकाने के लिए हमने रख दिया है। अच्छा सा ना एकदम गोल्डन कलर आ जाना चाहिए, क्योंकि यही हमारे जो सब्जी है ना उसका मेन पार्ट होने वाला है। ये प्याज और ये जो है ना शिमला मिर्च, इसी से आएगा बहुत अच्छा फ्लेवर। तो यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च अच्छे से भून गए हैं। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक चम्मच के करीब सूखे धनिए का पाउडर और साथ साथ इसमें थोड़े से मसाले जाएंगे रेगुलर वाले। तो यहाँ पे जाएगा आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच के करीब इसके अंदर जाने वाली है साथ साथ में हल्दी, जो कि आप चाहो तो मेरी तरह पहले डाल सकते हो या अभी आप मसालों में भी ऐड कर सकते हो। अब इसमें थोड़ा सा नमक भी आप देख लीजिए अपने स्वाद के अनुसार और दो चम्मच के करीब इसके अंदर हम डाल देंगे मलाई। मलाई डालने के बाद इसे फुल फ्लेम पर हमने तब तक पकाना है जब तक कि मलाई अच्छे तरीके से पक ना जाए, यानी कि ये जो ग्रेवी है वो पूरी सेट ना हो जाए। तो यहाँ पे मलाई डाल के इसे फटाफट से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फ्लेम को पूरा फुल पे ही रखना है अभी अच्छे तरीके से, जब तक कि मलाई में अच्छा उबाल ना आ जाए। और यहाँ पे मलाई में अच्छा उबाल आ चुका है। ऊपर से हम डाल देंगे इसमें खूब सारी कस्तूरी मेथी और फिर कस्तूरी मेथी डालने के बाद इसे दो मिनट तक अच्छे तरीके से हमने पका लेना है। तो यहाँ पे देखिए पकने के बाद ऊपर इसके डाल दिया मैंने खूब सारा हरा धनिया और इसे गर्मा गर्म सर्व करना है। आप जीरा राइस और साथ साथ में ना इसको दाल के साथ भी सर्व कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इसे पराठे के साथ भी खा सकते हो, बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना सकते हो। बनाने में बहुत आसान है, खाने में तो भैया बहुत टेस्टी लगती है, ऐसा लगता है कोई शाही सब्ज़ी खा रहे हैं और इंग्रेडिएंट्स भी बहुत कम लगते हैं जो रसोई में अवेलेबल हो। सो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके, और इस वीडियो को ना ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.